तो हम बात कर रहे हैं आज आपके साथ VLookup की कुछ और चीजों के बारे में। अब जैसे कि मैंने लास्ट क्लास में बताया था VLookup के बारे में, तो VLookup में क्या था कि आपने data को वर्टिकल लुकअप किया, आपका data के अंदर आपका data का जो यूनिक आईडी है जिसके बिहाफ पे आप लुकअप लगा रहे हो वो स्टार्टिंग में, अगर वो बीच में कहीं हुआ तो दिक्कत है। जैसे कि यहाँ इस सीट पे आप देखेंगे कि जो हमारी आईडीज है वो आईडीज हमारा डी कॉलम में है। कित कौन से कॉलम में है? डी कॉलम में है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है कि मुझे इससे रिलेटेड ये चीजें चाहिए, तो VLookup तो किसी कीमत पे नहीं ला के देगा, तो यहाँ पे हम लगाएंगे मैच और इंडेक्स फॉर्मूला। जैसे आईडी नंबर 104 है तो यहाँ मैं मैच का फॉर्मूला लगाऊंगा, क्योंकि match formula horizontal and vertical दोनों चलता है। तो 104 को लुकअप करके देगा कि इसके अंदर किस रो, किस रो number of row, row index number में है, और कॉलम तो हमें पता है कि हमें ऑर्डर वैल्यू चाहिए जो कि दूसरे नंबर कॉलम में। तो यहाँ हम लगाएंगे फॉर्मूला इंडेक्स का। इंडेक्स में पूरी की पूरी data को सेलेक्ट करेंगे, मैच का जो रिजल्ट बी सेवेंटीन पे है उसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कॉलम के लिए कर देंगे 2। तो आप देखेंगे कि यहाँ तीन सौ पैंतालीस पॉइंट बाय ट्वेंटी टू यहाँ पे आ गया 104 का, ठीक है। अब मैच का फॉर्मूला जो लगाया, इस मैच को फॉर्मूले को कॉपी करके यहाँ पे जहां पे बी सेवेंटीन मैंने सेलेक्ट किया था उसके जगह पे पेस्ट कर दीजिए। तो मैच और इंडेक्स को आपस में कंबाइन अगर कर देते हैं तो VLookup का फॉर्मूला बन के आ जाता है। और इसकी खासियत क्या होती है कि स्टार्टिंग और एंडिंग का कोई चक्कर नहीं होता है, आपकी यूनिक आईडी कहीं भी हो वो हम लुकअप कर सकते हैं। दूसरा, आप मैच भी, मैच इंडेक्स की जगह पे ऑफसेट भी लगा सकते हो। अब ऑफसेट क्यों लगाएंगे, मैच अच्छा खासा है तो, क्योंकि मैच में आपको पूरा data सेलेक्ट करना पड़ा। कल के डेट में data कम बेसी होगा तो दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ हम ऑफसेट फॉर्म,
Recording in progress.
Recording in progress.
यहाँ पे ऑफसेट फॉर्मूला देते हैं। ऑफसेट फॉर्मूला कहता है कि मुझे data के स्टार्टिंग पोजीशन दे दो। अब कितने नंबर रो, तो हमने मैच का रिजल्ट सेलेक्ट कर लिया, और कितने नंबर कॉलम, तो हमने 2 दिया तो यहाँ 2 दे दिया। अब यहाँ पे क्वांटिटी सोल्ड आ गया, बट दो, दो या 3 होना चाहिए था ना क्या, पर तीन में तो गलत रिजल्ट आ रहा है। देखिए ऑफसेट हमेशा एक कम लेता है, तो माइनस वन और एक कम दीजिए। क्यों? क्योंकि ऑफसेट अपनी काउंटिंग जीरो से शुरू करता है। जैसे आपने मैच में दिए हैं दो, इंडेक्स में आपने दो दिया है तो वन टू किया, लेकिन ऑफसेट क्या करेगा, जीरो वन टू, तो इसके लिए थ्री हो जाएगा। एंटर प्रेस किया, अब आया वन जीरो जीरो, यहाँ देखिए one zero zero seven nine. अब इस मैच फॉर्मूले को हम कॉपी करके इसके अंदर डाल देते हैं बी सेवेंटीन की जगह। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैच फॉर्मूला मैंने यहाँ लगाया, लेकिन मैच फॉर्मूला और ऑफसेट फॉर्मूला के मिक्स अप के और बेटर बना लिया। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या फिर आप ऑफसेट लगाएं, ऑफसेट सॉरी ऑफसेट मैच लगाएं या इंडेक्स मैच लगाएं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन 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 अगर आपके पास लेटेस्ट Excel है तो इस सबको भूल जाइए, ठीक है। जैसे मुझे आईडी मान लीजिए वन वन जीरो नाइन है और मुझे यहाँ पे इसकी क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे लगाएंगे formula X lookup. X lookup में लुकअप वैल्यू और लुकअप एरे, तो लुकअप एरे कौन सा होगा कि मतलब ये वन जीरो नाइन किससे मैच करेगा, तो इसके अंदर मैच करेगा। और रिटर्न किसको करना है, तो प्रॉफिट को करना है। सिंपल, एंटर प्रेस करें, रिजल्ट आपके सामने आ गई, इसकी प्रॉफिट परसेंटेज में कर देते हैं। तो यहाँ इन एक्स लुकअप के अंदर में आपके ऊपर चॉइस है कि आपको क्या शो करना है, आपको क्या ऑर्डर वैल्यू देना है या डेट देना है या सेल्स देना है या कोई और देना है, ये इस पर डिपेंड करता है। एक्स लुकअप लगा सकते हैं। अब यहाँ एच लुकअप की हम बात करें, जैसे कि मुझे यहाँ 105 का जोन चाहिए। अब data वर्टिकल तो है नहीं जो VLookup लगा ले, तो यहाँ पे आप एच लुकअप लगा सकते हैं। क्या लगा सकते हैं, एच लुकअप, लुकअप वैल्यू, और हम data को सेलेक्ट करेंगे। मतलब जब data आपका कॉलम वाइज हो तो हम एच लुकअप का यूज करते हैं, और यहाँ पे रो नंबर के कॉलम नंबर की जगह पे रो नंबर डालते हैं। तो देखिए आपके सामने साउथ आ गया। लेकिन यहाँ आप एक्स लुकअप भी लगा सकते हैं। तो एक्स लुकअप VLookup का भी काम करता है और साथ में आपका एच लुकअप का भी काम करता है, मैच और इंडेक्स का भी काम करता है। तो यहाँ पे हमने एक्स लुकअप लगाया और सेलेक्ट किया कि इस 105 को किस पे मैच करना है, तो इसके अंदर मैच करना है। और क्या शो करना है, तो मुझे यहाँ पे शो करना है कस्टमर को, और एंटर प्रेस किया तो देखिए रिजल्ट आ गया।
अब यहाँ पे एक चीज और भी होती है, जैसे हमने कल जो VLookup लगाया था आपके साथ, जैसे इसी VLookup को देख लीजिए, तो इसमें हमने क्या किया था कि बड़े तिगड़म किए थे अपने कॉलम के रेफरेंस के लिए, बट यहाँ हम VLookup लगाते हैं, एक्स लुकअप लगा के, एक्स लुकअप लगाते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं, data में जाते हैं, data में लुकअप वैल्यू सेलेक्ट कर लेते हैं और रिजल्ट हम डेट को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब क्या है कि मेरा जो data है इसका सीक्वेंस, जहां मुझे लाना है उसका सीक्वेंस और data का सीक्वेंस दोनों एक, एक ही है, तो यहां हम इजीली ड्रैग कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, इसको डॉलर साइन देते हैं और इसको F4 करते हैं और इसको फ्रीज नहीं करते, बी वाले रिजल्ट वाले सीट को हम फ्रीज नहीं करेंगे और इसको सिलेक्ट करके आगे की तरफ हम ड्रैग कर देते हैं। कर दिए ड्रैग, रिजल्ट आ गया। एक सेकंड दीजिए, सॉरी। अब यहाँ पे, यहाँ पे एक फायदा हो गया। एक और फायदा है, जैसे मैंने यहाँ पे 500, मान लीजिए ऊपर मैंने दे दिया 500, तो यहाँ एन ए आ गया। तो यहाँ हम लोग क्या करते हैं, VLookup लगाते हैं। VLookup, जहां VLookup के अंदर अगर एरर आता है तो हमें क्या करना होता है, इसके अंदर मुझे if error लगाना होता है कि if error, और if error के अंदर में हम यहाँ पे बोलते हैं कि अगर एरर आए तो ब्लैंक शो करो, तो यहाँ आपका ब्लैंक शो होगा, मतलब रिजल्ट होगा तो रिजल्ट आएगा, एरर आया तो ब्लैंक आएगा। लेकिन एक्स लुकअप के अंदर यहाँ आप आते हैं तो यहीं पे आपको दिखेगा if not found, if not found, और यहीं पे हमने ब्लैंक दे दिया और आगे की तरफ ड्रैग कर दिया। तो इसमें एक ही फॉर्मूला उसका भी काम कर दिया कि अगर यहाँ पे कोई नंबर ज्यादा देंगे तो यहाँ पे अपने आप ब्लैंक हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपने सीखा X lookup, H lookup, match index and offset match. कोई कंफ्यूजन इसमें आप लोगों को? मनीष जी, दिनेश जी, सॉरी सुरेश जी, मनीष जी एंड राहुल जी।
आज रात को प्रैक्टिस करने के बाद बोलता हूँ सर।
जी हाँ, प्रैक्टिस तो आप ही को करना होगा।
नहीं सर जी जी।
अब हम Tricks की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। Tricks में यहां देखिए, मेरे पास क्या है कि मुझे पूजा का टोटल चाहिए, पूजा का क्वांटिटी चाहिए, पूजा का क्वांटिटी चाहिए, लेकिन पूजा मेरे data में रिपीटेड है, पूजा पुणे भी है और पूजा नोएडा भी है, मुझे पूजा नोएडा का चाहिए। मतलब कि मैं यहाँ पे दो कंडीशन को मैच करना चाहता हूं, ठीक है। तो इस केस में क्या करेंगे, तो इस केस में हम लगाएंगे फॉर्मूला VLookup का, लेकिन VLookup तो करेगा नहीं, तो हम अपने data में एक कॉलन ऐड करेंगे और हम नेम और सिटी दो जो करना है उसको हम यहाँ पे कॉन्केट कर देंगे। क्या कर देंगे, कॉन्केट कर देंगे। तो हमने यहाँ पे डैश लगाया, क्या जरूरी है? तो ये डैश लगाना जरूरी नहीं है, लेकिन डैश थोड़ा सा आपको जो है ये देता है, सेपरेटर देता है, तो आगे समझने में आसानी होती है और कुछ खास नहीं। अब यहाँ जब VLookup लगाएंगे तो यहाँ भी हम सेम करेंगे, हम पूजा को सिलेक्ट करेंगे, एन परसेंट डैश लगाया, देन एन परसेंट हम नोएडा को सिलेक्ट करेंगे और यहां से हम अपना टेबल सेलेक्ट कर लेंगे, कॉमा टू कॉमा जीरो और यहाँ पे एंटर प्रेस, टू नहीं थ्री है, थ्री फोर है, तो माफ कीजिएगा फोर है, हमने फोर को सिलेक्ट किया, रिजल्ट आ गया सिक्सटी फाइव। कोई डाउट इसमें? तो मल्टीपल कंडीशंस कैसे यूज करते हैं समझ में आ गया। लेकिन अगर आप यहीं पे एक्स लुकअप लगाते हैं तो आपको एक अलग कॉलम ऐड करने की जरूरत नहीं होगी। कंसेप्ट तो यहां भी सेम रहेगा, लेकिन एक अलग कॉलम ऐड करने की जरूरत नहीं है। तो एंड के साथ हमने नोएडा को सेलेक्ट किया और यहीं पे हमने दोनों फील्ड को लिए, इन दोनों फील्ड को, और कॉन्कैटिनेट लगाया डैश और अगेन डैश इसको लिया हमने, एंड कॉमा रिजल्ट किसका चाहिए, क्वांटिटी का चाहिए। अब ध्यान से देखिए सर, अच्छा आप लोगों के पास लेटेस्ट Excel है या नहीं?
जी सर 2021।
office 365 है सर मेरे पास।
एक्स लुकअप है ना उसमें?
हाँ सर।
ठीक है, अगर नहीं होगा जिनके पास तो वो गूगल सीट पे कर लीजिएगा प्रैक्टिस, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि हमने इन दोनों को कंबाइंड यहाँ पे कर लिया और जो कंबाइन करके मैंने यहाँ VLookup में किया था, एक्स लुकअप में सेम चीज हमने यहाँ ले लिया पूरा का पूरा data के साथ, और एक्स लुकअप यहाँ पे लुकअप करके आपको दे दिया, ठीक है। ये तरीका समझ में आ गया। आप दूसरी तरीके की तरफ चलते हैं। अभी क्या है कि यहाँ पे Sujeet Kumar है और मुझे सुजीत का data चाहिए। किसका data चाहिए? सुजीत का। तो ऐसा पॉसिबल है? VLookup के साथ नॉर्मली पॉसिबल नहीं है। अगर आप इसको ऐसे करते हैं तो आपको यहाँ पे comma three comma zero N आएगा, लेकिन आप सुजीत के आगे पीछे स्टार लगा देते हैं तो पॉसिबल है। ये हो जाता है कंटेंट विथ, चाहे Sujeet Kumar हो चाहे कुमार सुजीत हो, data आपका लुकअप कर देगा। लेकिन अगर मैंने यहाँ पे सुजीत और स्टार लगाया, इसका मतलब हो गया start with Sujeet. Sujeet Kumar, Sujeet Kumar Singh, Sujeet Singh, Sujeet Sharma, उसी को लुकअप करेगा, कुमार सुजीत को लुकअप नहीं करेगा, क्योंकि सुजीत स्टार्टिंग में होना चाहिए। हम अगर मैं स्टार और सुजीत लगाया, अब जो है Sujeet Kumar को, कुमार सुजीत को लुकअप कर लेगा, क्योंकि ये एंड विथ सुजीत है। क्या हुआ? एंड विथ सुजीत, समझे? एंड विथ सुजीत। तो यहाँ पे सुजीत का ये आप ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मुझे पता ही नहीं कि सुजीत है या Sujeet Kumar है। लाइक तो यहाँ क्या करेंगे, मतलब मुझे, मुझे इतना पता है कि तीन करेक्टर है, ए टेन, अब ए टेन हो सकता है, ए ट्वेंटी हो सकता है, ए फिफ्टीन हो सकता है, लेकिन तीन करेक्टर होगा। तो यहाँ पे तीन बार क्वेश्चन मार्क हम डाल देंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम VLookup लगाते हैं, इसको सेलेक्ट किया, कॉमा, इसको सेलेक्ट किया, कॉमा थ्री कॉमा जीरो, आ गया तीन। लेकिन यहाँ अगर देव हुआ तो देव भी थ्री लेटर का है और यहाँ टेन आ गया। नहीं, मुझे ए का सीरीज चाहिए, तो यहाँ पे आप ए के साथ दो क्वेश्चन मार्क दे दें, तो पहला लेटर तो ए होना चाहिए, दूसरा तीसरा कुछ भी होगा चले, ठीक है, दूसरा तीसरा कुछ भी होगा चलेगा। तो ये कंसेप्ट आ गया, लाइक, इसको लाइक कमांड कहते हैं।
सर ये जो स्टार जिसके आगे लगाया मतलब वो स्टार्ट सुजीत से होना चाहिए।
देखिए ये दोनों तरफ लगा हुआ है, वो हो गया कंटेन, मतलब कि कहीं भी होगा।
कोई भी होगा।
अगर पहले टेक्स्ट लिखा बाद में स्टार लिखा, हो गया स्टार्ट विथ सुजीत। आपने पहले स्टार बाद में सुजीत लगाया तो उसको बोलते हैं एंड विथ। और आपने दोनों तरफ और आपने क्वेश्चन मार्क दे दिया, इसका मतलब कि कोई भी करेक्ट, समझे?
कोई भी कैरेक्टर मतलब सुजीत ही नहीं, कोई दूसरा भी।
यहाँ पे, यहाँ पे जो लगाया ना, ए के साथ ये दो करेक्टर कुछ भी हो सकता है, लेकिन दो करेक्टर होना चाहिए। टोटल तीन करेक्टर हो गया, एक तो एक कंपलसरी हो गया, उसके बाद दो कोई भी करेक्टर।
ठीक है सर, ये जो Excel के फॉर्मूले गूगल शीट में भी काम करते हैं क्या?
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल,
सेम की कोई दूसरे तरीके से?
लेकिन नहीं, सेम तरीका।
अच्छा ठीक।
अब यहाँ पे देखिए VLookup कभी भी ग्रेटर लॉजिकल ऑपरेटर को नहीं लेता है, जैसे greater than, less than, greater than equal to, ऐसे ऑपरेटर को किसी भी कंडीशन में लुकअप नहीं करेगा। समझ गए? क्लियर है सर? अब चलिए यहाँ पे बात करते हैं एक और चीज की। जैसे मेरे पास मेरा नेम रिपीटेड है, यहाँ पे देख सकते हैं कि पूजा, सिटी और क्वांटिटी रिपीटेड है। यहाँ पे पूजा जो है कई बार रिपीट है, ओम कई बार रिपीट है। तो मैं नॉर्मली VLookup लगाऊंगा तो सिर्फ 28 आएगा, लेकिन मुझे क्या करना है कि 28 भी चाहिए और यहाँ पे नीचे 17 भी चाहिए, कॉमा कॉमा करके आना चाहिए। तो यहाँ VLookup से संभव नहीं है, लेकिन हम एरे फॉर्मूला में जाएं टेक्स्ट ज्वाइन के साथ तो ऐसा कर सकते हैं। टेक्स्ट ज्वाइन में डिलीमीटर मतलब कि सेपरेटर क्या चाहिए, कॉमा चाहिए। और यहाँ एक जरूरी है, हमें ब्लैंक को ट्रू इग्नोर करना है, यहाँ पे ट्रू देना ये जरूरी है बहुत। फिर यहाँ पे इफ कंडीशन लगाएंगे, बोलेंगे कि name is equal to Om, तो क्वांटिटी शो करो, अदरवाइज ब्लैंक। एंटर प्रेस कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए, ये देखिए रिजल्ट आ गया। लेकिन कैसे आया, तो फॉर्मूला एवलेट में इसकी प्रोसीजर को समझते हैं। इसका प्रोसीजर ये है कि अगर एवलेट किया तो कि जहां जहां पूजा है वहां वहां इक्वल करके ट्रू आ जाएगा, और जहां जहां ट्रू है वहां वहां वैल्यू आ जाएगी, और जहां फॉल्स है वहां ब्लैंक आएगा। अब टेक्स्ट ज्वाइन को हमने बोला है इग्नोर द ब्लैंक, तो ब्लैंक को इग्नोर कर देगा, बाकी सारे नंबर को कंबाइन करके एक जगह पे दे देगा।
लेकिन मुझे इसका एक लिस्ट चाहिए। क्या चाहिए? लिस्ट यहाँ चाहिए। जैसे फिल्टर लगाते हैं तो जाहिर सी बात है, हमने कल लास्ट क्लास में बताया था कि हम फिल्टर फॉर्मूला लगा लेंगे। फिल्टर, इसको सिलेक्ट सिलेक्ट कीजिए data को। इसके बाद है इंक्लूड, तो हमने नेम वाले कॉलम को सिलेक्ट कर लिया और इक्वल हमने बोला कि यहाँ पे ओम, सिंपल एंटर प्रेस किया, आ गया। अब यहाँ पे चेंज करूंगा, मैं करता हूँ रवि, तो रवि का data आएगा। मैं यहाँ पे करता हूँ देव, तो देव का data आएगा। ठीक है, समझ में आया आपको? तो ये फाइल मैंने आपको भेज रखी है, सेम है उसी में, आप इस फाइल के ऊपर अच्छे से बैठ के प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, ठीक है राहुल जी।